ब्राडवे इमिकेशन सर्वसी से ब्राडवे की तरफ से हमने स्टार्ट किया A2E Academy जो आपको ILS कोचिंग देगी घर बैठे सो आपको कहीं ट्रेवल करने की ज़रूरत नहीं है टीचर 1-2-1 आपके साथ लाइप बैठेंगे आपके कोशन doubts, confusion और plus the training वो आपको घर पे प्रोवाइड की जाएगी इमिडेटली इरजिस्टर करें दियेगे नमबर पे 9216 780780 Thank you नमश्कार दोस्तों मैं आम अचरीद ब्राडवे इमिकेशन सर्वसी से लगातार कोशिश इस चैनल के जरीए Canada study visa को लेके हर latest important update आप से share करते रहे So Canada जो की number one destination है students का सबसे ज़्यादा student वहीं जाना चाता है जैसे ही वो six each को touch करता है एक अच्छा PT score आसिल करता है एक अच्छे marks आसिल करता है तो definitely उसका target Canada है अब Canada presently जिस तरह से trending चल रहा है तो मैं भी videos बनाता हूँ और भी कई दोस्त बनाते हैं तो आपको साफ clarity दिखरी होगी कि जो visas है 90% success rate उनी applications पे है जो academically strong है जो financially strong है जो English wise strong है अब ये strong word की परिभाशा क्या है So academic बात करें तो 10 plus 2 student है दो साल से ज़्यादा gap नहीं है आपके mark sheet में D1, D2 जैसी grading नहीं है आपके percentage overall 60 and each subject preferably 60 I'm not saying everybody 60 but preferably 60 या near to 60 है तो ये strong academy के plus 2 वाले जाँ अगर आप graduate है आपने पिछले 3, 4, 5 साल में भी graduation कर रखी है बट आपके backlogs नहीं है अगर है भी तो एका दुका है मतलब minimum backlogs है then it's a strong profile बट जहाँ है आपके backlogs बढ़ जाते हैं 8, 9, 10, 6, 7 तो ये आपके लिए एक trouble create कर रहे है तो इस चीज़ को avoid करें अब financially strong होने की बारी तो financially strong होना मतलब दो चीज़ों का importance होना number one funds दिखाने चाहिए नहीं दिखाने चाहिए बड़ा conflict है because Canada की checklist में funds को लेके सिर्फ इतना ही है कि आपको GIC देनी है one year की fees देनी है but उसके बावजूद भी बच्चों को financial problems के कारण rejection आ रहे हैं तो ये चीज़ आप कैसे correct कर सकते हो इसके simple से fund नहीं है सबसे पहली चीज़ आपको family की income दिखानी है so that visa officer trust you कि जो आप education आपको यहां करने आ रहे हो वो family आपकी afford कर सकती है they having a regular income up to that so वो regular income कितनी होनी चाहिए वो आपके mother और father की मिलाके around 10 lakh के आसपास होनी चाहिए 8 हो जाए 9 हो जाए 10 हो जाए but इसके आसपास होनी चाहिए और बहुत लोगों को ये रहता है कि जी हमें tax देना पड़ेगा तो मैं बता दू कि इंडिया में 5 लाग से नीचे आपको tax apply नहीं होता you have to see the accountant और उसके इसाफ से अपनी returns को file करें और इतनी returns बन सकती है possible है हर परिवार के लिए किसी को कोई extra पैसा देने की ज़रूरत नहीं ये returns आप दिखा सकते हैं उसके इलावा जो J forms वगरा हैं उनकी इतनी validation नहीं है so better है returns के जरीए ही जाया जाए या अगर आप government employee है तो आप form 16 दिखा सकते हैं दूसरी तरफ जो financial का part है वो है fund show करना तो fund show करना कैनेडा में हर किसी को जरूरी नहीं है मैं पहले भी आपको ये बताता आ रहा हूँ जो बच्चे एक साल के course में जा रहे हैं उन्होंने अपने साल की fees दे दिये उन्होंने एक साल की living cost GIC transfer कर दिया है उन्होंने अपनी family income जो है वो दिखा दिया है तो उन्हें funds के उपर 99% कोई challenge नहीं आएगा so they can proceed for that but अगर आप 10 plus 2 student हैं यही सब चीज़ें आपने भी की हैं तो it is advisable कि आपका जो course है वो यहां तो 2 साल का है यहां 3 साल का है जगर diploma लिया है 2 साल graduation लिया है 3 साल तो ऐसे cases में I just advise you कि आप इतने funds जरूर दिखाएं कि वो आपकी second year की fees cover करते हो तो second year की fees के लिए जो funds रहे हैं वो लग-लग है university में जाएंगे वो 10 लाग क्या सपास की amount हो सकती है colleges में वो amount 8, 9, 7 लाग कुछ भी हो सकता है so जो भी आपकी second year की fees बनती है जो almost आपके first year साल के बराबर होती है उतने funds जरूर दिखा के चलें so this is how you can make it financially strong अब आगा English wise strong English wise IELTS को लेके तो बहुत simple है you just need to have a 6 in each module and you can gain it and you done it आपकी file SDSB होगी तो perfect उसके बाद जो PT पर बच्चे को attempt करते हैं तो advise them कि अपना score 54 in each section से उपर रख कर चलें और overall 56 से उपर रख कर चलें तो आप PT में काफी हद तक safe रह सकते हैं PTC की जो credibility है वो doubtful है लेकिन वो embassy की तरफ से किसी भी तरह से neglected exam नहीं है उसके उपर भी regular visas देखनों को मिलते हैं just you need to make sure कि आपके पास एक अच्छा और strong PT score है बाकी आगे भी इस चैनल के जरीए regular updates, important information आप से share होती रहेंगी subscribe करके रखें अगर आप study visa को लेके कहीं पर भी misguide नहीं होना चाहते हैं और हर information एक transparent तरीके से सुनना चाहते हैं fusion और plus the training वो आपको घर पे प्रोवाइड की जाएगी immediately register करें दियेगे number पे 9216-780-780 Thank you